Hello friends, hi, my name is Rothar, Rothar Jealous is my name. तो आज हम बताने वाले हैं कि एग्जैक्टली अगर आप dte counselling कर रहे हो, मध्य प्रदेश के कॉलेजेस के लिए काउंसलिंग कर रहे हो, डीटी कौन कराता है? MPDT, right. So examination कौन सा एक्सेप्ट करता है? JEE। JEE के बेसिस पे ही आपको यहाँ पर कॉलेजेस मिल जाते हैं। इसका कोई सेपरेट एग्जाम नहीं होता है। लेकिन सवाल वही है, किस रैंक पे भैया कौन सा कॉलेज मिलेगा नहीं मिलेगा। एक प्रेडिक्टर लॉन्च कर दिया है, आपको जस्ट अपनी रैंक डालनी है, कैटेगरी डालनी है और यहाँ पर देखना है कि भाई कॉलेज मुझे मिल सकता है वो जो मैं चाह रहा हूं या नहीं मिल सकता। वो कैसे देखेंगे, चलिए शुरू करते हैं। तो किस रैंक में मुझे कौन सा कॉलेज मिलेगा, राइट। सवाल जो हमारा है, यहां पर आपको प्रेडिक्टर मिल जाएंगे। course.student Khabri XYZ Studentkhabri, जैसे मैं course.student Khabri यहां पर डालता हूं, एक वेबसाइट यहां पर ओपन हो जाएगी एंड राइट course.studentkhabri.com पर अलग अलग प्रेडिक्टर यहाँ पर मिल जाएंगे, कॉमेट के, महाराष्ट्र के, एमपी के, इसके सबके, राइट। अब मुझे एमबीबीएस नहीं करना, मुझे क्या करना है, इंजीनियरिंग करना है। MPDT counselling का प्रेडिक्टर मैं यहाँ पर ओपन करूंगा। जैसे मैं यहाँ पर ओपन करता हूं, यहां पर मैं अपनी रैंक डालूंगा जो एग्जैक्टली मेरी रैंक है। मान लीजिए मेरी रैंक है 80,000। कितनी रैंक है? 80,000 मेरी रैंक है। मैंने एग्जाम कौन सा दे रखा है? ऑब्वियसली जेई दे रखा है। किस स्टेट से हूं? अब आप जाहिर सी बात है कि अगर आप यूपी से हो तो आपका क्या लगेगा, ऑल इंडिया कोटा लगेगा। लेकिन अगर आप एमपी से हो, मतलब मूल निवास प्रमाण पत्र अगर आपका है तो बेनिफिट आपको मिलेगा, क्योंकि स्टेट काउंसलिंग में 85% जो कोटा होता है ना वो उसी कॉलेजेस के लिए होता है, 85-90% तक होता है कई स्टेटों में। सो अब आप, मैं यहां पर क्या डालूंगा, मध्य प्रदेश से हूं मैं, राइट। अब यहां पर देखिए, अगर मैंने मध्य प्रदेश नहीं डाला तो दोनों डाल के मैं बताऊंगा आपको कि कौन कौन से कॉलेजेस मिलेंगे। ऑल इंडिया से पहले डाल के बता देता हूँ, राइट। ऑल इंडिया कॉलेजेस मैंने डाला, राउंड सिलेक्ट कर लिया, किस राउंड में मुझे फर्स्ट राउंड में देखना है, या मान लीजिए फर्स्ट राउंड में मैंने यहाँ पर चेक करूंगा, कैटेगरी यहाँ पर सिलेक्ट करूंगा कि भाई किस कैटेगरी को, मेरे पास जम्मू कश्मीर का माइग्रेंट है, ओबीसी में हैंडीकैप्ड हूँ, या जो भी XYZ है, यहाँ से आप आ सकते हो। ये कैटेगरी आपको पता चल जाएगी, आपको खुद से पता ही होगा कि आप किस कैटेगरी में हो, राइट। सो मैंने डाल दिया यहाँ EWS, right. या इसके अलावा अगर आप कोई और हैं तो यहां पर देख लीजिए कि मैं किस कैटेगरी में आ रहा हूं। जनरल में आ रहे हो तो UR होगा, जनरल URXOP, right. URXOP अगर आप हो तो आप इसका मतलब है कि जनरल में हो। इसी तरह STXOP मतलब आप ST में हो, ST female हो तो STF हो। अगर आप यहां पर जनरल सैनिक हो तो यहां पर आ जाएगा, हैंडीकैप्ड हो तो इस पे आ जाएगा, राइट। सो इस तरह से आप कैटेगरी वाइज OBC XOP मतलब आप OBC के हो। सो ये एक कैटेगरी वाला है जिससे आप समझ सकते हो, राइट। सो OBC EWS इस तरीके से नहीं आता है, ये FW में भरना है तो ये आ जाएगा। ये कैटेगरी जब आप DT की काउंसलिंग में जाओगे तो इसी तरीके से बनाया गया एंड that's the reason यहाँ पर भी इसी तरीके से लिखा गया। अब कोटा ऐसा कुछ है नहीं, जनरल हम यहाँ पर लिख देते हैं। एंड now I predict करता हूं कि भाई मैं यहाँ पर कौन से उसमें आ पाऊंगा या नहीं आ पाऊंगा। तो अब कुछ टाइम लेगा, यहाँ पर कुछ सेकंड लेगा डाउनलोड होने में। एंड देखिए यहाँ पर आपको क्या मिल रहा है, ये सारे कॉलेजेस आपको मिल रहे हैं। अब ये आप बोल रहे हो कि सर ये तो प्राइवेट कॉलेजेस है, क्यों है? देखो मैंने पहले भी बताया था, क्योंकि आपने 80,000 रैंक है, ऑल इंडिया से हो आप हो, तो फिर बड़ा मुश्किल हो जाता है और आपने पहला राउंड चूज किया हुआ है। अब मैं इसको दो चीजें कर देता हूं, पहले तो इसको ऑल राउंड चूज कर देता हूं। ऑल राउंड में हम देखते हैं कि मुझे एग्जैक्टली इस रैंक पर 80,000 की रैंक पर क्या मिल रहा है, राइट। तो मैंने पहले क्या देखा, इसको पहले मैंने ऑल इंडिया देखा था और फिर मैंने अब यहां पर देखिए कि DAVV में सिविल आपको मिल सकता है 80,000 की रैंक पे, JEC में आपको IT मिल सकता है 80,000 की रैंक पे, राइट। यहां पर माफी चाहता हूं, मध्य प्रदेश, एक मिनट, हाँ मध्य प्रदेश करने के बाद नाउ अब मैं OBC category में, क्योंकि मैंने OBC लिया था तो ऑल इंडिया में OBC category लगेगी नहीं, राइट। सो अब मैंने OBC लिया, मध्य प्रदेश का करा, ऑल राउंड देखा। अब यहां पर देख लीजिए ये आ जाएगा। वो ऐसा क्यों दिखा रहा था, क्योंकि हमने OBC category यहां पर सिलेक्ट की थी, राइट। सो OBC category में आपको इस रैंक पे ये मिल रहा होगा, लेकिन अब कौन से राउंड में मिलेगा, आपने ऑल राउंड चूज किया है। फर्स्ट राउंड में अगर आपको जाना है तो ये प्रेडिक्ट आप देखिए कि फर्स्ट राउंड का आपको मेनली देखना है कि मुझे मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, या मिलेगा या नहीं मिलेगा। अब यहां पर आप देखेंगे कि जो आपको DAVV मिल रहा था वो अब यहां पर नहीं शो हो रहा होगा। रीजन बिहाइंड, क्योंकि फर्स्ट राउंड में बहुत से IT, NIT, IITs के लिए कई लोग ले रहे होते हैं एंड that's the reason वो फिर नहीं मिल रहा होता है। सो यहाँ पर अब आपको कॉलेजेस की लिस्ट दिख जाएगी, जैसे GSIT, इसमें आपको सिविल मिल जाएगी, लंबी चौड़ी लिस्ट आ जाएगी, वो आपको पहले देखना है। यहाँ पर डाउनलोड होता जाएगा और फिर आप देखते जाइए। वहाँ पर सम्राट अशोक में IIT, NIT मिल जाएगी, ये सारी चीज़ें। सो अब आप पहले सिलेक्ट करिए कि आपको क्या करना है, राइट, कौन सा राउंड लेना है, कौन से राउंड में आप करना चाहते हो, and that's how you can select the things. तो इस तरीके से आप अपनी लिस्ट बना लीजिए। फिर काउंसलिंग में कौन सा कॉलेज आपको लेना है, नहीं लेना है, कैसे चॉइस फिलिंग करना है, क्या करना है, वो सारी चीजें मैं आपको बताता रहूंगा, अपडेट करता रहूंगा। इसी तरीके से और भी कॉमेड की महाराष्ट्र की हो या फिर हो अब जेक दिल्ली, जेक चंडीगढ़ और जोसा स्पेशली सी से, इन तमाम काउंसलिंग के बारे में हम डिटेल में 1 to 1 करके बात करेंगे। Thank you very much, thanks a lot. तक के लिए सब है, thank you.
I hope you like this video. For more such videos, keep watching our channel.
And do not forget to like, share and